नमस्कार साथियों, हिंदी netshala चैनल में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। आप सभी की आगामी परीक्षाओं की तैयारी हेतु हम हिंदी व्याकरण को पढ़ रहे हैं, हिंदी व्याकरण के प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं। पिछली परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको देख रहे हैं व्याख्यात्मक तरीके से। इसी क्रम में 130 प्रश्न हमने सॉल्व कर लिए थे। 131वें व्याकरण के इस प्रश्न से हम अपनी कक्षा का प्रारंभ करते हैं। प्रकरण का नाम वही रहेगा, संज्ञा से अव्यय तक। तो इसके बीच में जो भी है आपके संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया वगैरह, वो सब हम इसमें पढ़ रहे हैं। तो आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर के कल प्रश्न लास्ट है जो 130वां प्रश्न था वह आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर का था, वहीं से शुरू कर लेते हैं। सार्वनिक विशेषण युक्त वाक्य है, इतने गुणज्ञ और रसिक लोग एकत्र हैं, दोनों के दोनों लड़के मूर्ख निकले। <clears throat> राम का सिर कुछ भारी सा हो गया, तो राम तो संज्ञा ही हो गई, उसे दवा दो दो घंटे बाद दी जाए। <clears throat> तो विशेषज्ञ विशेषता भी होनी चाहिए, विशेषण भी होना चाहिए और सर्वनाम भी। तो पहला ऑप्शन इसका सही है, इतने गुणज्ञ और रसिक लोग एकत्र हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न देख देखिए, सार्वनामिक विशेषण क्या होता है, इसको भी समझते हुए चलेंगे, व्याख्यात्मक तरीके से पढ़ेंगे। पुरुषवाचक और निजवाचक सर्वनाम, मैं, तू, वह के सिवा अन्य सर्वनाम जब किसी संज्ञा के पहले आते हैं तब वे सार्वनिक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जैसे वह नौकर नहीं आया, यह घोड़ा अच्छा है। यहाँ नौकर और घोड़ा संज्ञाओं के पहले विशेषण के रूप में वह, यह सर्वनाम आए, अतः ये सार्वन सार्वनामिक विशेषण हैं, यानी संज्ञा से पहले जो आए हैं इसीलिए ये सार्वनामिक विशेषण है। व्युत्पत्ति के आधार पर सार्वनामिक विशेषण के दो भेद हैं, मौलिक और यौगिक। 131वां प्रश्न देख लेते हैं, किस विकल्प में अकर्मिक किस विकल्प में अकर्मिक अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? राजा ने दान दिया, नौकर चिट्ठी लाया, नौकर बीमार रहा, पंडित कथा सुनाते। तो अकर्मिक क्रिया कौन सी हो रही है? अकर्मक, सॉरी अकर्मिक नहीं, अकर्मक। सी, नौकर बीमार रहा। <clears throat> रचना की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, सकर्मक और अकर्मक। सकर्मक क्रिया उसे कहते हैं जिस क्रिया के व्यापार का संचालन तो कर्ता से हो पर जिसका फल या प्रभाव किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु अर्थात कर्म पर पड़े, कर्म पर पड़े। अर्थात उदाहरण देखिए, श्याम आम खाता है, इस वाक्य में श्याम करता है पर खाने के साथ उसका कृत रूप से संबंध है। प्रश्न होता है क्या खाता है, उत्तर है आम खाता है। इस तरह आम का सीधा खाने से संबंध है, अतः आम कर्म कारक है। यहाँ शाम के खाने का फल आम पर अर्थात कर्म पर पड़ता है, इसीलिए यह क्रिया सकर्मक है। कभी-कभी सकर्मक क्रिया का कर्म छिपा रहता है, जैसे वह गाता है, वह पढ़ता है। यहाँ गीत और पुस्तक जैसे कर्म छिपे हैं। अकर्मक क्रिया देख लेते हैं, कैसे पहचानेंगे। जिन क्रियाओं या व्यापार का फल कर्ता पर हो वह अकर्मक क्रियाएं हैं। अकर्मक क्रियाओं में कर्म नहीं होता, क्रिया के व्यापार का फल दूसरे पर ना पड़कर कर्ता पर पड़ता है। कैसे? श्याम सोता है, श्याम सोता है, इसमें सोना क्रिया अकर्मक है। श्याम करता है, सोने की क्रिया उसी के द्वारा पूरी हो रही है, अतः सोने का फल भी उसी, सोने का फल भी उसी पर पड़ता है, इसीलिए सोना क्रिया अकर्मक है। इसी प्रकार नौकर, नौकर बीमार रहा तो फल बीमारी का किस पे पड़ रहा है? नौकर पे, तो ये क्या है? अकर्मक क्रिया। अच्छे से समझ गए। प्रश्न तो देख ही रहे हैं, साथ ही साथ जो सकर्मक या अकर्मक क्रिया को लेकर आपके मन में यदि कोई संशय था तो वह भी आज क्लियर हो जाएगा। समुच्चय बोधक अव्यय का प्रयोग नहीं हुआ है। सो चोर ऐसे भागा कि उसका पता ही ना लगा। राजा ने समुद्र पर्यंत राज्य बढ़ाया। न नौमन तेल होगा न राधा नाचेगी। यद्यपि हम वनवासी हैं तो भी लोक के व्यवहारों को भली भांति जानते हैं। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, राजा ने समुद्र पर्यंत राज्य बढ़ाया। अब समुच्चय बोधक अव्यय देख लेते हैं। अव्यय को ही समझ लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि अभी तो पहली बार ही हम पढ़ रहे हैं, आगे जब इसकी व्याख्या बार बार रिपीट होगी तब नहीं करेंगे, है ना। पहली बार ही व्याख्या आई है तो पढ़ के सुनाती हूँ। ऐसे शब्द को अव्यय कहते हैं जिसके रूप में लिंग, वचन, पुरुष कारक आदि के कारण कोई विकार उत्पन्न नहीं होता। ऐसे शब्द हर स्थिति में अपने मूल रूप में बने रहते हैं। चूंकि अव्यय का रूपांतरण नहीं होता, इसीलिए ऐसे शब्द अविकारी होते हैं, इनका व्यय नहीं होता, अतः ये अव्यय हैं। जैसे जब तक, अभी, इधर उधर, कब, क्यों, वा, आ, ठीक, अरे और, एवं, किंतु, परंतु, बल्कि, इसलिए, अतः, अतएव, चूंकि, अर्थात इत्यादि। अव्यय के भेद, <clears throat> अव्यय के भेद सामान्यतः अव्यय के चार, अव्यय के चार भेद हैं: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। समुच्चय बोधक देखना है हमें क्योंकि प्रश्न में वही पूछा है। इसको देखिए, ऐसा पद जो क्रिया या संज्ञा की विशेषता न बताकर एक वाक्य या पद का संबंध दूसरे वाक्य या पद से जोड़ता है, समुच्चय बोधक कहलाता है। जैसे आंधी आई और पानी बरसा, यहाँ और अव्यय समुच्चय बोधक है जो क्योंकि दो वाक्य आंधी आई पानी बरसा को जोड़ता है।
समुच्चय बोधक अव्यय पूर्व वाक्य का संबंध उत्तर वाक्य से जोड़ता है, जैसे दो और दो चार होते हैं। समुच्चय बोधक देख लीजिए, समानाधिकरण, व्याधिकरण, फिर समानाधिकरण के चार भेद होते हैं, संयोजक, विभाजक, विरोधदर्शक और परिणाम दर्शक। व्याधिकरण के कारणवाचक, उद्देश्यवाचक, संकेतवाचक, स्वरूपवाचक, इतना कोई नहीं पूछेगा, समुच्चय बोधक अव्यय आप समझ गए, ठीक है, जो एक का दूसरे से संबंध जोड़े। निम्न वाक्य में कोष्ठक में दिए गए पद के परिचय वाला सही विकल्प क्या होगा? अपने गांव की मिट्टी छूने के लिए मैं तरस गया, तो तरस गया क्या है? क्रिया। तरसना क्या है? क्रिया। मध्यम पुरुष, हर्षबोधक विषय। तो पहली बात तो मध्यम पुरुष नहीं है, उत्तम पुरुष है, क्योंकि वो अपने लिए कह रहा है कि मैं और अपना, तो वो तो इसमें से फिर क्रिया है, ये तरस गया क्रिया है। ये डी ट्रिपल एस बी के प्रारंभ हो गए हैं प्रश्न। अभिमानी व्यक्ति का घमंड जरूर टूटता। अब आप ये देख लीजिए कि चाहे ये राजस्थान वाले, चाहे हरियाणा वाले, चाहे डी ट्रिपल एस बी वाले या यूपी वाले, ये व्याकरण के प्रश्न हैं। बस आप इतना ध्यान रखें, आपकी Tgt pgt उत्तर प्रदेश जनवरी में आयोजित होने की संभावना है पूरी पूरी, ठीक है। और इससे संबंधित छोटा सा वीडियो सुबह डाल चुकी हूँ। और इसके अलावा नेट आपका होना ही है, उसमें कोई संशय नहीं है। डी ट्रिपल एस बी जिनके भी फॉर्म भरे होगा और व्याकरण आएगी, तो आप लोग ये ना बार बार प्रश्न करें कि मैं हरियाणा से हूँ तो मैं ये प्रैक्टिस सेट करूँ, मैं राजस्थान से हूँ तो भाई इसमें सभी के प्रश्नों का संकलन है, सभी लोग इसको करें। उत्तर प्रदेश Tgt pgt वाले विद्यार्थी विशेष रूप से चैनल की प्लेलिस्ट चेक करें, आपके पुराने पेपर, प्रैक्टिस सेट सब कुछ उपलब्ध है। देखिए प्रैक्टिस सेट तो इस स्तर के मैंने करा दिए हैं कि TGT PGT NET assistant professor कोई भी परीक्षा आप दे रहे हो, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल तीनों मैंने हिंदी बुकशाला चैनल पे कंप्लीट करा दिए हैं। आधुनिक काल में पूरा पद्य हम पढ़ चुके हैं mcqs के माध्यम से, प्लेलिस्ट बना दी है, ठीक है। उसमें गद्य विधाओं में हमारा उपन्यास गद्य विधा चल रहा है, जिसका कि इससे पहला जो मैंने अपलोड किया है वो उपन्यास गद्य विधा का है। तो एक उपन्यास गद्य विधा का प्रैक्टिस सेट आएगा और दूसरा प्रैक्टिस सेट आपका जो मतलब उपन्यास जब खत्म हो जाएंगे तो कोई अन्य गद्य विधा आएगी, और एक प्रैक्टिस सेट में आपका ये व्याकरण वाला डालती रहूंगी। बीच बीच में संस्कृत का भी एक आध प्रैक्टिस सेट मैं डाल दूंगी जो हिंदी Tgt pgt में उत्तर प्रदेश में पूछी जाती है। तो आप लोग बस अब नियमित रहिए, ठीक है।
आगे देखते हैं, अभिमानी व्यक्ति का घमंड जरूर टूटता है। तो अभिमानी क्या है? ये गुणवाचक है, गुणवाचक विशेषण है। अभिमानी क्या होना गुणवाचक विशेषण है। विशेषण के चार भेद होते हैं, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिणामवाचक और सार्वनामिक विशेषण, संकेतवाचक। आगे देख लेते हैं, इच्छावाचक वाक्य का सही विकल्प चुनिए। माताजी बाजार गई हैं, तुम घर जा सकते हो, स्कूल की परीक्षाएं कब से, मैं भी आपकी तरह देश की सेवा करना चाहता हूं। तो भाई ये तो सीधा सही है, वो इच्छा व्यक्त कर रहा है। तुम घर जा सकते हो, आज्ञा है, माताजी बाजार गई है, विधिवाचक है, स्कूल की परीक्षाएं कब से, प्रश्नवाचक है। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद और अर्थ के आधार पर आठ, ये ध्यान रखिएगा। कौन से वाक्य में विधेय का सही विकल्प है चुनिए। शीला गाना गा रही है, तो गाना गा रही है यह विधेय है, और उद्देश्य कौन है? शीला। जिसके संबंध में कुछ कहा जाता है कर्ता वह उद्देश्य कहलाता है, और जो कुछ कहा जाता है वह विधेय कहलाता है। बेटा गेट बंद करो। निम्नलिखित विकल्पों में से आज्ञावाचक वाक्य के लिए सही विकल्प है सब अपनी जगह पर बैठ जाइए। आज्ञा तो बहुत सीधा है, मतलब इतना सरल डी ट्रिपल एस बी में पूछा जाता है। निम्न विकल्पों में से संयुक्त वाक्य को चुनिए। संयुक्त बादल गरज रहे हैं और वर्षा हो रही है, और आ गया तो पहला विकल्प ही इसका सही है। आगे देखते हैं, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम का सही सही विकल्प क्या है? मध्यम पुरुष है आप सब, हम सब, यह, मैं, आप सब है, ठीक है। वीर राम ने सब राक्षसों का वध किया। पद के परिचय वाला विकल्प चुनिए। वीरता क्या है? संज्ञा है, विशेषण है, अव्यय, पुरुषवाचक विशेषण है। डी ट्रिपल एस बी वाले प्रश्न तो बहुत ही इजी हैं। अब आपके इसके आगे के प्रश्न दूसरे प्रैक्टिस सेट में देखेंगे। धन्यवाद।